हेलो, नमस्ते छात्रों। YouTube channel IndiaOldDays में एक बार फिर से आपका स्वागत है। आज हम इस वीडियो में पुलकेशिन सेकंड, जो बादामी के चालुक्य वंश का एक सर्वाधिक शक्तिशाली शासक था, उसके और पल्लवों के बीच हुए संघर्ष के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। कई बार ऐसा भी पूछ लेते हैं एग्जाम में कि चालुक्य पल्लव संघर्ष, तो इसका मतलब यही है पुलकेशिन द्वितीय और पल्लवों के बीच संघर्ष। ठीक है, तो देखिए छात्रों, हमने आपको पहले भी चालुक्यों के बारे में बताया है और पुलकेशिन सेकंड के बारे में भी हमने आपको दो तीन वीडियो बता दिए हैं, जिनमें पुलकेशिन द्वितीय का जो परिचय है, पुलकेशिन द्वितीय और हर्ष के बीच जो युद्ध हुआ था उसका विवरण है, ये सब बातें हमने आपको पहले बताई हैं। एक बार फिर से आपको रिवाइज करवा देते हैं। देखिएगा, जो दक्षिणी भारत है इसका एक प्रमुख राजवंश था चालुक्य राजवंश। ठीक है, अब होता क्या है कि जो चालुक्य इनकी तीन शाखाएं थी, बादामी या वातापी के चालुक्य और वेंगी के चालुक्य और कल्याणी के चालुक्य। ठीक है, वेंगी के चालुक्य पूर्वी चालुक्य कहलाते थे, कल्याणी के चालुक्य पश्चिमी चालुक्य कहलाते थे और वातापी के चालुक्य ये मूल चालुक्य कहलाते थे। जो प्रारंभिक शाखा थी वो वातापी के चालुक्य थे। ठीक है, अब देखिएगा जो पुलकेशिन प्रथम है वह है वातापी का, वातापी के चालुक्यों का संस्थापक था। ठीक है, और फिर पुलकेशिन के बाद उसके दो बेटे थे, कीर्तिवर्मन प्रथम और मंगलेश। तो इनमें से कीर्तिवर्मन प्रथम शासक बनता है और कीर्तिवर्मन प्रथम की जब मृत्यु होती है तो उसके तीन पुत्र थे, वो अल्पवयस्क थे, जिनमें पुलकेशिन सेकंड सबसे बड़ा पुत्र था। अब पुलकेशिन सेकंड है उस टाइम पे शासक नहीं बन पाया था, उस टाइम उसका चाचा मंगलेश शासक बनता है और फिर आगे चल के दोनों में लड़ाई होती है चाचा भतीजे में, और पुलकेशिन सेकंड है वो मंगलेश को युद्ध में हरा देता है, उसको मार देता है और चालुक्य राजवंश का शासक बनता है। उसके बाद क्या होता है कि जो ये आपके मतलब जो चालुक्य शासक है ये रायचूर के दोआब के मध्य अर्थात कृष्णा व तुंगभद्रा नदियों के बीच स्थित ये शासन करते थे। दोआब के मध्य में ये शासन करते थे। चालुक्यों की जो पहली राजधानी है वो हो वह ऐहोल थी और ऐहोल जिसे मंदिरों का शहर भी कहा गया है और ये व्यापार का एक महत्वपूर्ण केंद्र था और बाद में जो ऐहोल है ये एक धार्मिक केंद्र के रूप में विकसित हुआ था। ठीक है, और बाद में ऐहोल के बाद में क्या होता है कि चालुक्य की राजधानी वह बादामी हो गई थी, जिसे वातापी भी कहा गया है। तो बादामी किसके समय में हुई थी? पुलकेशिन फर्स्ट के समय में हुई थी। ठीक है।
अब होता क्या है कि जो पुलकेशिन सेकंड है, इस जब यह शासक बना 610 से 642 तक इसका शासनकाल रहता है। पुलकेशिन सेकंड है, इसके समय में क्या है कि उत्तरी भारत में वर्धन वंश का सबसे शक्तिशाली शासक हर्षवर्धन शासन कर रहा था। तो क्या होता है कि सबसे पहले तो ये नर्मदा नदी के तट पर दोनों के बीच लड़ाई होती है, युद्ध होता है 612 ईस्वी में, और इस युद्ध में हर्षवर्धन हार जाता है। पुलकेशिन सेकंड है, इस एवज में दक्षिणापथेश्वर और परमेश्वर की उपाधियां धारण करता है। उसके बाद क्या होता है कि जो पुलकेशिन सेकंड है ये दक्षिण में अपना साम्राज्य विस्तार करना चाहता है। इस समय क्या होता है कि दक्षिण में अर्थात आंध्र प्रदेश के दक्षिण में पल्लवों का राज होता है और पल्लव भी शक्तिशाली शासक थे, तो दोनों के बीच में लड़ाई होती है। अब देखिएगा कि जो ये पल्लव राजवंश था ये 560 से नौ सौ नौ सौ तीन ईस्वी तक रहा है और पल्लवों की राजधानी थी कांचीपुरम थी, जो कावेरी डेल्टा के चारों ओर फैली हुई थी। और पल्लव पल्लव जो शासक है वे सातवाहनों के पतन के बाद दक्षिण भारत में एक शक्तिशाली राज्य की स्थापना करते हैं। पल्लवों ने कांची और आंध्र प्रदेश की तरफ ध्यान दिया और जहां उन्होंने पल्लव साम्राज्य की स्थापना की और यहीं पर इन लोगों को चालुक्यों से टक्कर लेनी पड़ती है। और क्या होता है कि जो ये पुलकेशिन सेकंड है इसका साम्राज्य विस्तार गोवा, महाराष्ट्र, कर्नाटक और आंध्र प्रदेश तक था। अब इधर से पुलकेशिन सेकंड आता है और पुलकेशिन सेकंड के समय में मतलब कि जो पल्लव वंश का जो शासक था वो महेन्द्रवर्मन प्रथम था और उसके बाद उसका बेटा नरसिंहवर्मन प्रथम होता है। दोनों से पुलकेशिन सेकंड लड़ाई करता है। लास्ट में 642 ईस्वी में पुलकेशिन सेकंड वह नरसिंहवर्मन प्रथम से हार जाता है और इसकी मृत्यु हो जाती है। वहीं नरसिंहवर्मन प्रथम है वह वातापी को जीत लेता है और वातापी गोंड की उपाधि धारण करता है। और एक इम्पोर्टेंट बात यह कि पुलकेशिन सेकंड के बारे में जो भी जानकारी मिलती है वो ऐहोल प्रशस्ति से मिलती है। ऐहोल प्रशस्ति के बारे में भी हमने आपको अच्छे से पहले वीडियो दिखाया था। और जो पुलकेशिन सेकंड है इसके दरबार में 641 ईस्वी में जो चीनी यात्री ह्वेनसांग है वह भी यात्रा करने के लिए आता है। वह भी पुलकेशिन सेकंड के बारे में काफ़ी कुछ बताता है। तो इन्हीं सब बातों को ध्यान में रखते हुए हमने ये वीडियो बनाया है और वीडियो एग्जाम की दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण है, अतः है आप वीडियो को ध्यान से देखिएगा। तो देखिएगा पल्लव चालुक्य संघर्ष है, अर्थात पल्लव और बादामी के चालुक्य के बीच जो संघर्ष हुआ था इसका मुख्य कारण था सिंहासन, प्रतिष्ठा और क्षेत्रीय संसाधनों की प्राप्ति, ठीक है। और जो पल्लव चालुक्य संघर्ष है यह संघर्ष दोनों राज्यों के बीच अर्थात दोनों राजवंशों के बीच कौन कौन से, चालुक्य और पल्लव राजवंश, इनके बीच कृष्णा व तुंगभद्रा नदियों के बीच के क्षेत्र पर अधिकार करने के लिए हुआ था। तो देखिए पढ़ते हैं पुलकेशिन द्वितीय एवं पल्लवों के बीच संघर्ष की कहानी।
तो देखिएगा आंध्र प्रदेश के दक्षिण में पल्लवों का शक्तिशाली राज्य था। पल्लव वंश का शासन इस समय महेन्द्रवर्मन प्रथम, जिसका समय कितना है 600 से 630 ईस्वी, इसके हाथों में था। पुलकेशिन द्वितीय की विजयनी से विजयनी जो सेना है वो पल्लव राज्य में आगे बढ़ती हुई कांची से केवल 50 मील उत्तर में स्थित पुल्लूर तक चली आई। उसका महेन्द्रवर्मन प्रथम के साथ भीषण संघर्ष हुआ। यद्यपि महेन्द्रवर्मन अपनी राजधानी कांची को बचाने में सफल रहा, तथापि उसके राज्य के उत्तरी प्रांतों पर चालुक्य नरेश का अधिकार हो गया था। मतलब पुलकेशिन सेकंड और महेंद्र वर्मन के बीच में लड़ाई होती है। लड़ाई में महेंद्र वर्मन हार जाता है, लेकिन अपनी राजधानी को बचा लेता है। लेकिन जो कांची का उत्तरी भाग है वह है चालुक्य नरेश पुलकेशिन सेकंड के अधिकार में आ जाता है। ठीक है, तो देखिएगा ऐहोल के लेख में, आप देखिएगा ऐहोल प्रशस्ति भी हमने आपको पढ़ाई है पहले। ऐहोल जो कर्नाटक बीजापुर में स्थित है, इसके लेखक रवि कीर्ति थे जो जैन विद्वान थे। ये संस्कृत भाषा में लिखा गया है। प्रशस्ति मतलब गुण, तो जो पुलकेशिन सेकंड है इसने अपने गुणों के बारे में रवि कीर्ति से लिखवाया था, वही था ऐहोल प्रशस्ति। और ऐहोल के लेख में पुलकेशिन की विजय का विवरण इस प्रकार मिलता है। देखिएगा कैसे क्या विवरण मिल, मिलता है, क्या लिखा हुआ उसमें। अनेक युद्धों के विजेता उद्धत पुलकेशिन की सेनाओं के कारण उठी हुई धूल से पल्लव नरेश का प्रताप आच्छादित हो गया तथा वह कांचीपुर की दीवारों के पीछे जा छिपा। ठीक है, ये लिखा हुआ मिला है ऐहोल प्रशस्ति पर। लेख में यह भी लिखा गया है कि पुलकेशिन सूर्य के समान था, जिसके आगे पल्लव सेना ओस के समान सिद्ध हुई। पुलकेशिन की इस विजय से पल्लव चालुक्य संघर्ष का सूत्रपात हुआ, जो बाद की कई पीढ़ियों तक चलता रहा। अर्थात पल्लव चालुक्य संघर्ष 200 वर्षों तक चला था। तो कई बार एग्जाम में पूछ लेते हैं कि पल्लव चालुक्य संघर्ष का सूत्रपात किस चालुक्य शासक के काल से हुआ, वो आपका पुलकेशिन सेकंड। पल्लवों के विरुद्ध अपनी सफलता के बाद पुलकेशिन ने कावेरी नदी पार की तथा सुदूर दक्षिण में स्थित चोल, केरल तथा पांड्य राज्यों के साथ मैत्री संबंध भी स्थापित इसने किए थे। ठीक है, अब देखिएगा पल्लव चालुक्य संघर्ष का प्रथम चरण क्या था। तो पल्लवों के साथ पुलकेशिन का प्रथम संघर्ष 630 ईस्वी में हुआ था। इस विजय के बाद पुलकेशिन अपनी राजधानी वापस लौट आता है। राजधानी आकर पुलकेशिन ने अपने भाई विष्णुवर्धन को आंध्र प्रदेश का वाइसराय बनाकर शासन करने के लिए भेजा। वहां उसने पूर्वी चालुक्य वंश के शाखा की स्थापना की, जिसे वेंगी के चालुक्य भी कहा जाता है। और इस शाखा ने आंध्र प्रदेश पर 1070 ईस्वी तक शासन किया था। ठीक है, तो ये था पल्लव चालुक्य संघर्ष का प्रथम चरण। अब देखिएगा इसमें जो पल्लव शासक नर्स सॉरी महेंद्र वर्मन प्रथम है, जो पल्लव शासक महेंद्र वर्मन प्रथम है, इसके बारे में मैं आपको इम्पोर्टेंट बात बताऊंगी कि जो महेंद्र वर्मन प्रथम है, इसने संत अप्पर और विद्वान भारवी को संरक्षण दिया था और इसने मत विलास प्रहसन नामक एक व्यंग्य नाटक की भी रचना की थी। कई बार एग्जाम में पूछ लेते हैं। तो मत विलास प्रहसन के रचयिता कौन? महेंद्र वर्मन प्रथम, संत अप्पर और विद्वान, एक विद्वान थे भारवी। ये किसके दरबार में थे? महेंद्र वर्मन प्रथम के दरबार में थे। ठीक है, अब देखिएगा पल्लव चालुक्य संघर्ष का द्वितीय चरण। तो पहले चरण में हार जाते हैं पल्लव, अब देखिएगा सेकंड में क्या होता है। पल्लवों के विरुद्ध अपनी प्रारंभिक सफलताओं से उत्साहित होकर पुलकेशी ने पुनः कांची पर आक्रमण करने की योजना बनाई। ठीक है, इसका तात्कालिक कारण संभवतः यह था कि चालुक्यों के सामंत बाणों को पल्लवों ने अपनी ओर मिला लिया। पुलकेशिन इसे सहन नहीं कर सका। सर्वप्रथम बाणों पर आक्रमण कर उसने उनकी शक्ति का विनाश कर डाला। यहीं से चालुक्य पल्लव संघर्ष का द्वितीय चरण प्रारंभ होता है। पुलकेशिन सेकंड की सेना ने पुनः पल्लव राज्य में प्रवेश किया तथा वह कांची के निकट जा पहुंचा। इस समय पल्लव वंश का शासक कौन था? महेंद्र वर्मन का पुत्र नरसिंहवर्मन प्रथम महामल, जो 630 से 668 ईस्वी तक शासक रहा था, राज्य कर रहा था। ये एक शक्तिशाली राजा था। ये भी बताया गया है कि नरसिंहवर्मन ने पुलकेशिन की पीठ पर जय शब्द उसी प्रकार अंकित कर दिया जिस प्रकार से ताम्रपटों पर लिखा जाता है। पल्लव नरेश को इस संघर्ष में लंका के राजकुमार मानवर्मन से सहायता मिली थी। पराजित पुलकेशिन अपनी राजधानी वापस लौट गया था। ठीक है, पुलकेशिन द्वितीय संभवतः युद्ध में लड़ता हुआ मारा गया तथा नरसिंहवर्मन ने वातापी कोंड की उपाधि धारण की। वातापी कोंड अर्थात वातापी को जीतने वाला। कई बार एग्जाम में क्वेश्चन क्वेश्चन पूछ लेते हैं कि किस शासक ने वातापी कोंड की उपाधि धारण करी, वो था आपका पल्लव शासक नरसिंहवर्मन प्रथम। बादामी में मल्लिकार्जुन देव मंदिर के पीछे एक शिला पर उत्कीर्ण उसके शासनकाल के तेरहवें वर्ष का लेख मिलता है, जो वहां उसके अधिकार की पुष्टि करता है। किसके? नरसिंहवर्मन प्रथम के अधिकार की। कुछ अन्य पल्लव लेखों में इस घटना का विवरण देते हुए बताया गया है कि जिस प्रकार अगस्त्य ऋषि ने वातापी का संहार किया था, उसी प्रकार नरसिंहवर्मा ने वातापी को नष्ट कर दिया। पल्लव सेना अपने साथ वह विजय स्तंभ भी उखाड़ कर लेती गई जिसे पुलकेशिन ने अपनी राजधानी के मध्य में स्थापित करवाया था। इस प्रकार इस महान चालुक्य सम्राट का अंत दुखद रहा। चालुक्य सम्राट कौन? पुलकेशिन सेकंड। ठीक है, तो देखिएगा जो महेंद्र वर्मन प्रथम है, इसका बेटा है नरसिंहवर्मन प्रथम। इसके बारे में भी हम आपको इम्पोर्टेंट बात यहाँ बताएंगे, आगे भी इसके बारे में पल्लवों के बारे में आपको वीडियो दिखाएंगे हम। तो देखिएगा जो नरसिंहवर्मन प्रथम है, एक तो ये वातापी कोण की उपाधि धारण कर लेता है। दूसरी बात है जो चीनी यात्री वेनसांग है वह है इसके समय में कांची का दौरा करने आया था और वेनसांग है छः सौ इकतालीस ईस्वी में पुलकेशिन सेकंड के दरबार में भी आया था, तो ये आपके वर्धन वंश के शासक हर्षवर्धन के काल में भी आया था। ठीक है, नरसिंहवर्मन प्रथम ने महाबलीपुरम शहर अर्थात मामल्लपुरम की स्थापना की थी। तो कई बार पूछ लेते हैं महाबलीपुरम या फिर मामल्लपुरम की स्थापना किसने की? नरसिंहवर्मन प्रथम ने। और इसने प्रसिद्ध अखंड अर्थात अखंड अर्थात एकल पत्थर से बना गुंबद रोक कट मंदिरों की स्थापना की। तो कई बार ये क्वेश्चन भी आता है एग्जाम में कि प्रसिद्ध अखंड रोक कट मंदिरों की स्थापना किसने की? नरसिंहवर्मन प्रथम। तो ये अखंड मतलब एकल पत्थर से बना गुंबद, पत्थर को तोड़ा नहीं गया, एक ही पत्थर से गुंबद बनाया जाता था। ऐसे मंदिरों की स्थापना किसने की? नरसिंहवर्मन प्रथम ने। और नरसिंहवर्मन प्रथम है, इसने सिलोन में नौसैनिक अभियानों को भी भेजा था। ठीक है, तो ये आपके नरसिंहवर्मन प्रथम के बारे में इंपॉर्टेंट बातें थी। अब देखिएगा वेनसांग द्वारा पुलकेशिन द्वितीय की प्रशंसा की गई है, वो देखिएगा क्या प्रशंसा की गई है। छह सौ इकतालीस ईस्वी के लगभग चीनी यात्री वेनसांग पुलकेशिन द्वितीय के राज्य में आया था। उसने पुलकेशिन सेकंड की शक्ति और शासन की बड़ी प्रशंसा की। वेनसांग के अनुसार पुलकेशिन की उदारता और प्रभुता दूर दूर तक फैली थी तथा उसके अधीनस्थ शासक पूरी निष्ठा से उसकी सेवा किया करते थे। राज्य की भूमि बड़ी उपजाऊ थी, जलवायु गर्म थी, लोग सीधे और ईमानदार थे, वे विद्या के प्रेमी थे और अपने हितैषियों के प्रति वो कृतज्ञ भी थे, परंतु शत्रुओं के प्रति वो क्रूर थे। और जो पुलकेशिन सेकंड है ये स्वयं भी एक विद्वान था। नेरूर दान पत्र से पता चलता है कि उसे मनुस्मृति, रामायण, महाभारत आदि का अच्छा ज्ञान था और वह दंड नीति में दक्ष था। इस प्रकार पुलकेशिन का शासनकाल है वह अत्यंत गौरवशाली रहा है। तो जो ये नेरूर दान पत्र है ये महाराष्ट्र से मिला है। अरब लेखक ताबरी के विवरण से पता चलता है कि उसने अपने शासन के 36वें वर्ष में पर्सिया के शासक खुसरू द्वितीय के दरबार में एक दूत मंडल भेजा था। यह दूत मंडल अपने साथ हाथी, एक पत्र तथा बहुमूल्य उपहार लेकर गया था। फारसी शासक ने इसके उत्तर में अपना भी एक दूत मंडल चालुक्य शासक के दरबार में प्रेषित किया। ताबरी भारत के राजा का नाम फरमिस या परमेश बताता है, जो परमेश्वर का फारसी रूपांतर है। चालुक्य लेखों में पुलकेशिन का दूसरा नाम परमेश्वर बताया गया है। ठीक है, और परमेश्वर इसने उपाधि भी धारण की थी।
फर्ग्यूसन के अनुसार अजंता की पहली गुफा के भित्ति चित्रों में इन दूत मंडलों का चित्रण किया गया है। गुफा की छत पर अंकित एक चित्र में खुसरो एवं उसकी पत्नी शीरी तथा दूसरे में पुलकेशिन को फारसी राजदूत का स्वागत करते हुए चित्रित किया गया है। अजंता के एक गुहा चित्र में चालुक्य नरेश को फारसी दूत मंडल का स्वागत करते हुए चित्रित किया गया है। ठीक है, अब देखिएगा अजंता, तो जो अजंता की गुफाएं हैं ये महाराष्ट्र के औरंगाबाद में स्थित हैं और यहाँ से 29 चट्टानों को काटकर बौद्ध स्मारक गुफाएं बनाई गई हैं। ये द्वितीय शताब्दी ईसा पूर्व की हैं। ठीक है, और इन्हीं गुफाओं में से जो एक गुफा है उसमें गुफा के चित्र अर्थात जो पहाड़ियों को काटकर बनाए गए चित्र हैं वो गुहा चित्र हैं। उनमें चालुक्य नरेश को फारसी दूत मंडल का स्वागत करते हुए चित्रित किया गया है। ठीक है, तो देखिएगा इस वीडियो में हमने आपको पुलकेशिन सेकंड और पल्लवों के बीच हुए संघर्ष के बारे में जानकारी दी। एग्जाम की दृष्टि से वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण है, कई बार क्वेश्चन पूछ लेते हैं, तो वीडियो को ध्यान से देखिएगा। और ये जो पुलकेशिन सेकंड है ये बादामी के चालुक्य वंश का चौथा शासक था और सबसे शक्तिशाली शासक ये था। ठीक है, इसने कई उपाधियां भी धारण की थी और इसने कई मतलब इसके दरबार में भी कई विद्वान भी रहते थे और इतिहास में ये काफ़ी प्रसिद्ध भी है। कई बार एग्जाम में इससे संबंधित क्वेश्चन पूछ भी लेते हैं। तो आगे और भी एक दो वीडियो हम पुलकेशिन सेकंड के बारे में बनाएंगे, तो बने रहें यूट्यूब चैनल IndiaOldDays पे।